Now students इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन 2016 में आ चुका है फॉरेन सेट में कह रहा है InthegivenfigureAOB is a diameter तो ये AOB diameter है प्लीज़ ध्यान दें, ये एक स्ट्रेट लाइन है इस तरीके से। AOB आपका डायमीटर है of the circle with centre O centre क्या है इसका? O है। AC is a tangent AC क्या है? tangent है, सुन लो ध्यान से AC tangent है, ठीक? AC is the tangent to a circle A तो ये AC जो है tangent है पॉइंट ए पर, कह रहा है एंगल BOC 130 है, ये BOC 130 है then find the angle ACO ACO find करना है। अब सुनो, इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं, पहला तरीका देखो और दूसरा तरीका देखो, सुनो ध्यान से। पहला तरीका फर्स्ट मेथड देखिए, फटाफट बता रहा हूं, फर्स्ट मेथड देखिए। फर्स्ट मेथड में क्या करोगे आप, आप बोलोगे, ध्यान से चेक करना, ये जो है आपका, ये ये देखिए ए से लेके बी तक ये स्ट्रेट लाइन है भाई, डायमीटर है ना, मैंने नहीं बोला, पढ़ लो, AOB diameter है, AOB क्या है, डायमीटर है, ठीक। अगर ये स्ट्रेट लाइन है तो ये वाला जो एंगल है, देखो ये वाला जो एंगल है और 130 और यहां से इसके बगल में जो एंगल बना हुआ है एडजेसेंट एंगल इसका AOC, इनका सम कितना हो जाएगा, ये देखिए यहां से लिया 130, ठीक, और प्लस यहां से एंगल लिया AOC, angle AOC, इनका सम कितना हो जाएगा 180, यस और नो। यहां से AOC आ जाएगा कितना, एंगल AOC यहां से आ जाएगा कितना 130, उधर जाके माइनस होगा कितना बच जाएगा 50, ठीक। तो इस तरीके से एंगल AOC आ चुका आपका, सुन लो एंगल AOC कितना आ गया आपका 50, तो AOC 50 आ गया। अब सुनो एक बात आपने पढ़ी है, ये centre है, यस सर, ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है tangent का, यस सर, OA को ज्वाइन करोगे रेडियस है, और रेडियस tangent पे कितना एंगल बनाती है 90, तो ये एंगल 90 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बताओ। अब हम ले लेंगे कौन सा ट्रायंगल, ट्रायंगल AOC, ठीक, पता है ना रेडियस जो होती है OA क्या है, रेडियस है, तो ये tangent पे 90 हो गया यहाँ पे। अब बताओ ट्रायंगल AOC लगा लो और एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दो इसमें। So in triangle AOC check कर लो, AOC में ये कितना है 90, ये कितना है 50, ठीक। सो 90 और प्लस 50 और प्लस, अब निकालना क्या था आपको ACO, ये वाला एंगल निकालना था, ये वाला एंगल है ना ACO, ये वाला एंगल निकालना था, ठीक है। तो this plus this plus ACO is equals to angle sum property से 180, सॉरी एंगल के ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है 180, ठीक। अब 50 प्लस 90 कितना होता है बताओ 140, ठीक। यहां से आएगा 140 अब प्लस डायरेक्ट कर दे रहा हूं, है ना, बच्चों वाले सवाल है ये सब। देखो 140 उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा ACO is equals to 180 minus 140 कितना होता है 40 डिग्री, तो एंगल ACO की वैल्यू कितनी आ गई 40 डिग्री, ठीक। ये इसको करने का पहला तरीका है, ठीक है। अब इसको करने के और भी तरीके वो मैं आपको बताता हूं, उसके लिए आपको एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, एक्सटर्नल देखो कोई ट्राइंगल है, ध्यान से चेक करना, कोई ट्राइंगल है और ट्राइंगल में अगर हम किसी साइड को आगे बढ़ा देते हैं, मान लो इस तरीके से ए बी सी ए, एक साइड को अगर हमने आगे बढ़ा दिया तो ये जो एंगल बनता है ना एक्सटीरियर, ये ये अपने पड़ोस वाले को छोड़कर, यानी कि इसको छोड़कर इसके और इसके सम के इक्वल होता है। यानी कि मान लो ये वाले पॉइंट का नाम हमने रखा P, so angle A P B, ये जो एक्सटर्नल एंगल बन रहा है, ठीक, एंगल ये एक्सटर्नल सम प्रॉपर्टी होती है, angle A B P is equals to क्या होता है, इसको छोड़ दो पड़ोस वाले को, दिस प्लस दिस, यानी कि angle A plus angle C, ठीक, ओके। तो इस प्रॉपर्टी से भी ये हो जाएगा। किस तरीके से, ध्यान से चेक करो। आपके पास जो ट्राइंगल है, कौन सा ट्राइंगल है, ध्यान से चेक करो, ये देखो ये जो ट्राइंगल है आपके पास ए सी ओ, ठीक, अगर हम इसके साइड ओ ए को आगे बढ़ाएं तो ये बढ़ जाएगा ऐसे, तो ये एंगल क्या पड़ेगा, एक्सटर्नल, ये सुनो, तो ये अपने पड़ोस वाले को छोड़कर इसके और इसके सम के इक्वल होगा, मानते हो कि नहीं बताओ, यानी कि 130 is equals to angle A, और एंगल ए कितना था आपका 90 था, यानी कि 90 और प्लस ये भाई ये वाला is equals to this plus this, यानी कि 90 और प्लस दिस, और ये वाला एंगल का नाम क्या है, angle A C O, so angle A C O, ये लीजिए आंसर तो वही आएगा, 90 इधर जाएगा, 130 माइनस 90 कितना होता है, 40 होता है, तो एंगल ए सी को ओ कितना आ गया, 40 आ गया। कोई डाउट है बताओ? इसको करने के दो तरीके हैं, कर लीजिए।